यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है, ये न हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी है यारो। नमस्कार, मैं हूं milind ingale और आपका स्वागत है मेरे शो में जिसका नाम है Gavaiyya Main Khavaiyya, presented by Vicco trusted Ayurveda since 1952। आज मैंने इस दोस्ती के गाने से इसलिए शुरुआत की क्योंकि मैं ऐसे चार दोस्तों को जानता हूं जिन्होंने सिर्फ अपनी दोस्ती ही नहीं निभाई बल्कि साथ में आकर एक अच्छा बिजनेस भी शुरू किया। और ये चारों लोग मेरे से भी कनेक्टेड है, इस शो से कनेक्टेड है, इसलिए मैंने आज इस शो की शुरुआत इस गाने से की है। एक शो सक्सेसफुल होने के पीछे बहुत सारे लोगों की मेहनत होती है, एक टीम वर्क होता है। मेरे भी इस शो के पीछे एक बड़ी अच्छी टीम है जिनका नाम है the food connect team. मैं जिन दोस्तों के बारे में बोल रहा था वही ये टीम है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपसे उनको आज रूबरू करवा दूं। तो मैं बुलाना चाहूंगा फूड कनेक्ट टीम को। तो please welcome Ganesh, Adil and अरे दो चार लोग हो ना आप।
दो ही है सर, आज दो ही है। हाँ
हाँ, क्योंकि अमित कहीं और शूट कर रहा है और अभिनय ऊपर कैमरे पे है।
हाय हाय अभिनय, हाय हाय। अच्छा, तो अ, मुझे आप ये बताइए कि ये आपने, आपको ऐसा आइडिया कैसे आया कि एक ये किया जाए, कंपनी फॉर्म की जाए और इतना अच्छा सेटअप किया जाए, ये सब कैसे आपको सूझा?
I think Adil is the right person to.
Sir, एक बहुत हसीन इंसिडेंट हुआ हमारे साथ।
अच्छा।
तो मैंने और अभिनय ने होटल मैनेजमेंट किया है एंड 2014 में हमने पास आउट किया, बट हमने ट्रेनिंग की थी ट्राइडेंट में, तो हमको पता था कि यार ये बड़ा ही थैंकलेस जॉब है, यहाँ पे जॉब तो नहीं करना है, खुद का कुछ करना है।
हम्म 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 ओके।
तो पास आउट होते ही हम पुणे गए, वहाँ पे एक रेस्टोरेंट ओपन करने का प्लान किया, सब हो गया, बट किसी रीज़न की वजह से वो वर्कआउट नहीं हुआ, तो वापस मुंबई आ गया।
हाँ हाँ हाँ।
अब बोला घर में बैठे तो क्या करें, जॉब करके एटलीस्ट एक्सपीरियंस ले लेते कि कैसी चलती है इंडस्ट्री।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
तो मैं लग गया ओबरॉइज में और अभिनय लग गया एक दूसरी कंपनी में।
ओके।
तो वो जो कंपनी थी वो शेफ विकास की कुक बुक्स के लिए फोटोग्राफी करती थी एंड उनको हमेशा एक ऐसी जगह की नीड होती थी जहाँ पे एक स्टूडियो हो, जहाँ पे प्रोविजन है फोटोग्राफी का एंड प्लस एक किचन हो जहाँ पे वो खाना पका के उसकी फ़ोटो खींच सके।
ओ। हम्म हम्म,
तो बहुत दिक्कत थी ऐसी जगह ढूंढने में। तो अभिनय को आइडिया आया कि क्यों ना यार ऐसा एक स्टूडियो खोला जाए जहाँ पे हम ये सोल्यूशन दे लोगों को कि अगर आपको शूट करना है तो आप हमारे पास आके शूट करो।
हाँ हाँ।
अच्छा, उन दिनों में मैं कनाडा जाने का प्लान कर रहा था कि बहुत फ्रस्ट्रेट हो गया था, इंडियन हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से मैं बहुत पक गया था।
ओ। <laughs>
आ, तो मैं सोचा कनाडा जाके फर्दर स्टडीज़ करता हूँ, वहाँ पे सेटल हो जाऊँगा। तो फीस भरना था, सब हो गया, आईएल्ट्स क्लियर हो गया, एडमिशन हो गया, सिर्फ ऑफिशियली फीस भर के मुझे वहाँ पे फाइनल करना था।
हाँ हाँ। जाना था।
एंड एक दिन पहले मेरे घर में ड्रामा शुरू हो गया, जैसे नॉर्मली इंडियन हाउस होल्ड में होता है कि माँ को छोड़ के सात समुंदर पार चला जाएगा, <laughs> वो टाइप का ड्रामा स्टार्ट हो गया। तो मैं बहुत फ्रस्ट्रेट हो गया कि यार इतना सब हो गया, मैंने तो क्या क्या सपने देख लिए, जाऊंगा कनाडा सेटल होऊंगा। तो वो मुझे अभी फार फैश लग रहा था क्योंकि मुझे लगता नहीं था मेरी माँ जाने देगी। तो मैं शिफ्ट पे था मॉर्निंग में और मैंने अभिनय को कॉल कर दिया कि मैं किससे शेयर करूँ ना, मेरा बेस्ट फ्रेंड था।
हम्म हाँ हाँ हाँ।
तो मैं बोला उससे शेयर करता हूँ। तो उसको बताया भाई ये ड्रामा चल रहा है घर पे, तू बता मैं क्या करूँ। तो उसने बोला तू जा क्यों रहा है, तू इतना पैसा इन्वेस्ट करके तू कनाडा जाएगा, उससे अच्छा मेरे पास ये आइडिया है, क्यों ना अपन साथ में करते हैं।
हाँ। ओके।
तो मैंने बोला यार तेरा आइडिया तो बड़ा अच्छा है और वैसे कुछ मार्केट में है भी नहीं, तो at least let's give it a try. तो उस तरीके से हमने फिर बेंचमार्क स्टूडियो सेटअप किया।
हम्म हम्म। ओके।
एंड गणेश और अमित कैसे मिले वो एक अलग स्टोरी है उसके पीछे।
अच्छा, तो उसके बारे में भी आगे बात करेंगे।
हाँ हाँ
तो इसका मतलब है कि मुझे अभिनय को thanks करना चाहिए क्योंकि उनको ये आइडिया सूझी, और आपके फैमिली को भी thanks करना चाहिए क्योंकि उन्होंने आपको कनाडा भेजने से रोका और उसकी वजह से आज मैं इतना बढ़िया शो कर पा रहा हूँ, Gavaiyya main Khavaiyya.
सर हमारी स्टोरी तो आगे बढ़ चलती रहेगी, बट इसके पहले हम लोग रेसिपी स्टार्ट करते हैं आज की।
हाँ बिल्कुल। तो क्या क्या मैं क्या क्या बनाऊं आपके लिए मैं?
और अभी इतने दिन आपके साथ काम कर रहे हैं हम लोग, आपकी पसंद नापसंद हमें सब कुछ पता है।
Okay।
तो मुझे पता है कि आपकी फेवरेट रेसिपी है Veg Momos, तो आज आपके लिए वही बनाएंगे।
अच्छा, तो आप बनाओगे और मैं मैं नहीं बनाऊंगा।
यस, आज हम खाना बनाएंगे, आप नहीं खाना बनाएंगे, आप सिर्फ गाना गाएंगे हमारे लिए अच्छे अच्छे।
अच्छा, आपके फेवरेट गाने आज मैं गाऊंगा।
डन सर, डन, मजा आएगा, मजा आएगा।
ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
तो सर मैं पहले इसकी फिलिंग बना लेता हूँ क्योंकि मेरे जो हाथ है ना वो थोड़े बावर्ची टाइप है, मोटे मोटे से।
हम्म।
<laughs> तो मैं जो नज़ाकत वाला काम है वो नहीं करता, वो हमारा फूड स्टाइलिस्ट करेगा। तो ये momos को शेप करने का काम ये करेगा।
ओ
हाँ, स्टफिंग मैं अपने
मैं मैं तुम्हें हेल्प करता हूँ चीज़ें देने में यहाँ से।
क्या बात है। अच्छा, नहीं मुझे बताइए कि ये लोगों को आप बताइए कि फूड स्टाइलिस्ट यानी क्या करते हैं आप?
जैसे मेकअप आर्टिस्ट जो होते हैं लोगों को कैमरे पे अच्छा दिखाते हैं, वैसे मैं फूड को कैमरे पे अच्छा दिखाता हूँ।
अच्छा, यानी जो हम लोग प्रिपेयर करते हैं उसके बाद जो डिस्प्ले होता है उसको सजाने का काम वो आप करते हो।
जी हाँ, उसको सजाने का काम मैं करता हूँ।
क्या बात है।
हमारा काम है सर खाना पकाओ, इसको दे दो, और वो कैसे अच्छा दिखेगा वो इसका हेडेक है।
बिल्कुल बिल्कुल, आप देख ही रहे होंगे कि जो मैं पकाता हूं और उसके बाद फाइनल जो प्रोडक्ट आपको दिखता है वो इनकी वजह से दिखता है, गणेश की वजह से दिखता है। ओके।
तो सबसे पहले सर थोड़ा सा ऑयल ले लूँगा मैं,
हम्म
ये थोड़ा सा हो गया।
हाँ।
मेरे लिए थोड़ा ऑयल के बिना खाने में मज़ा नहीं आता।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल। आप ऐसा किया करो कि सेहत क्या करो, थोड़ा कसरत क्या करो और ऑयल खाया करो, फिर क्या करें।
<laughs> हाँ, खाने पीने में क्या कसर करना सर।
बिल्कुल बिल्कुल।
गरम होने दूंगा क्योंकि चाइनीज कुकिंग में अच्छा हीट होना चाहिए ऑयल, वरना मज़ा नहीं आएगा।
हम्म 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 हम्म।
ऑयल के बाद इसमें जाएगा ginger और गार्लिक, थोड़ा सा सौते।
आहा, क्या बात है।
हाँ हाँ हाँ,
चाइनीज रेसिपीज में ginger और गार्लिक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है मेरे ख्याल से।
बनता ही नहीं सर उसके बिना तो खाना हमारा।
बिल्कुल बिल्कुल, और हेल्दी भी होता है। जैसे हम भी हमारे खाने में काफ़ी बार अदरक और लहसुन दोनों का इस्तेमाल करते ही हैं।
बहुत ज़्यादा, हाँ।
अभी थोड़ा सा ग्रीन चिली, मतलब हम सबको थोड़ा स्पाइसी पसंद है, आपको भी पसंद है।
हाँ बिल्कुल।
सर को भी स्पाइसी पसंद है।
हाँ मुझे पसंद है, बट कभी कभार बहुत ज़्यादा सिंगिंग की वजह से मैं खा नहीं पाता हूँ, तो कभी कभार शो नहीं हो तो फिर स्पाइसी खा लेता हूँ।
हाँ हाँ, अवॉइड, करेक्ट। <laughs> इसको एकदम हल्का सा Saute करूंगा।
हम्म
उसके बाद इसमें जाएगा ढेर सारा अनियन।
हम्म
तो सर हम सबको जैसे पता है कि आपने बहुत सारे गाने गाए हुए, हिंदी में भी बहुत सारे गाने गाए, गाए हुए, और आपका मेरा फेवरेट जो है वो छुई मुई से है।
हम्म हम्म।
तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा वो गाना तो अभी हो जाना चाहिए।
अच्छा ओके। छुई मुई सी तुम लगती हो, फूलों जैसी हंसती हो, जिस दिन से देखा है तुम मेरी सांसों में दिल में रहती हो। टंग डंग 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 डंग।
क्या बात है सर।
क्या मस्त लगता है सर, लाइव गाना सुनो, खाना पकाओ, ऐसा लगता है अभी रेसिपी में अलग ही जान आ जाएगी।
क्या बात है, क्या बात है।
चलो
तो ये अनियंस थोड़े से Saute किए हमने।
हम्म
अब ये जो वेजिटेबल्स है ना सर, मैं उसको ज़्यादा नहीं पकाऊंगा ताकि वो थोड़ा सा जो अपने को क्रंच चाहिए ना, वरना एकदम विल्ट हो जाएंगे वो।
हम्म। हाँ, क्रंची बिल्कुल।
पहले जाएगा कैरेट, उसके बाद ढेर सारा cabbage,
ओहो।
और इसे जेंटली
हम्म।
मिक्स कर दूंगा।
इसमें और भी वेजिटेबल डाल सकते हैं, जैसे फ्रेंच बीन्स हो या कैप्सिकम, ये सभी।
ज़रूर, क्यों नहीं, जो भी आपको पसंद है वो उसमें डाल सकते हैं।
ओके, ओके। तो अ, आपने मुझे बताया कि अ, आप <clears throat> अभिनय और आप दोनों ने शुरू किया ये, मगर बाद में ये फूड स्टाइलिस्ट ने आपको कैसे ज्वाइन किया, उसकी भी कोई स्टोरी है मेरे ख्याल से।
सर तो बेसिकली ये हमारी एक बिजनेस स्ट्रैटेजी थी।
हाँ हाँ।
तो गणेश, ये फूड स्टाइलिंग का जो वर्ल्ड है, फूड मीडिया वर्ल्ड है, उसमें काफ़ी फेमस था अपने काम से।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो काफ़ी एक्सपीरियंसड है, इसने मास्टर शेफ इंडिया किया हुआ है, ऐसे बड़े-बड़े शोज़ किए हुए हैं, तो काफ़ी एक्सपीरियंस बंदा है।
ओहो।
तो मैंने और अभिनय ने एक दिन सोचा कि यार ये स्टूडियो तो खोल दिया, अब इसके आगे क्या, मतलब ये तो हम ऑफर कर रहे हैं बट हमारा एक्टिव रोल क्या है।
हाँ हाँ।
तो हमने सोचा कि यार एक प्रोडक्शन हाउस खोलते हैं जो फूड के शूट्स भी करेगा, एंड एक बेसिकली आइडिया था कि एक वन स्टॉप सोल्यूशन देते हैं जहाँ पे हम खाना भी हम ही पका रहे हैं, स्टाइल भी हम कर रहे हैं, शूट भी हम कर रहे हैं, आप सिर्फ आओ, आ, आ, कैमरा पे फेस लाओ अपना और हम आपको सब करके देंगे।
हम्म हम्म। यानी जैसे मैं करता हूँ।
<laughs> जैसे हाँ, तो सर ये हमारा बिजनेस टैक्टिक था।
हाँ हाँ हाँ।
तो फिर हमने इसको पोच किया कि यार तू वहाँ पे क्या कर रहा है, इससे अच्छा तू सैलरी पे है तो तू हमारे साथ आ जा, हम तेरे को पार्टनरशिप ऑफर करेंगे, हम ये करेंगे, इसको बड़े-बड़े सपने दिखाया और हमने इसको अपने साथ ले लिया।
ओके। <laughs> नहीं बट आपके सपने सच हो रहे हैं बिल्कुल, कोई उसमें शक नहीं है।
बट सपने सच हो गए। <laughs>
Touch wood, touch wood, thank you.
Touch wood. हाँ
तो उस तरह से अमित और गणेश दोनों पार्ट बने, और बेंचमार्क से हमने फिर नई कंपनी खोली, the food connect.
हाँ हाँ। Okay.
अब इसमें थोड़ा सा Soya Sauce डालूंगा,
हम्म
तो अब क्या जाएगा इसमें?
अभी थोड़ा सा Schezwan Chutney. यार मेरे लिए ना Schezwan Chutney के बिना चाइनीज इनकम्प्लीट है सर।
हाँ।
ये बहुत गंदी आदत है हम इंडियंस की, Schezwan Chutney डाल देते सब में, बट मज़ा नहीं आता सर उसके बिना।
<laughs> बिल्कुल। हाँ मिस वो आजकल हम लोग वो इंडियन भी कुछ खाया है, समोसा भी खाया तो उसके साथ हम Schezwan Chutney को लगा के खाते हैं।
Schezwan Chutney.
हालांकि हमारी हरी चटनी भी उतनी टेस्टी है।
<laughs>
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मेरे को लगता है हरी चटनी ज़्यादा टेस्टी होती है।
तो एक क्विक मिक्स Schezwan Chutney डाल के,
ओके।
ये
सॉल्ट तो चख ले मेरे भाई, सॉल्ट तो चख ले, सर को चखा दे सर, आप थोड़ा बताइए कैसे है।
गरम है,
आय हाय, जी करता है इसी को खा लूं और momo तक रुकूं ही नहीं।
<laughs>
हाँ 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 हाँ, क्या बात है, एकदम बढ़िया बढ़िया बढ़िया।
नमक बराबर है? Thank you thank you thank you. ये हो गई रेडी। गैस को बंद कर दूंगा,
ये डालो इसमें।
इसको डालूंगा स्प्रिंग अनियन,
Spring onion.
एक क्विक मिक्स। तड़ा,
ये दिख तो बहुत अच्छा रहेगा।
हाँ तो ये अभी रेडी हो गया क्या?
ये रेडी है सर, सिर्फ इसे ठंडा करना है और फिर बस चुटकियों में momos.
हाँ। ओ क्या बात है। तो अब ये थोड़ा ठंडा होने दीजिए, तब तक लेते एक छोटा सा ब्रेक।
आ
आ, ये वाला तो ढीला है, ऊपर से नीचे तक पीला है, इसका मसूड़ा तो फूला है। ओ नो, यहाँ तो कीटाणु का मेला है।
एक्सक्यूज मी।
ई, हाँ, अब ये वाला अलबेला है, वज्र दांतों वाला है, जो ट्रस्टेड आयुर्वेदा है।
ई ये वीको का भरोसा है।
18 जड़ी बूटियों से बना वीको वज्रदंती। रखे दांत और मसूड़ों का ख्याल ताकि आपको बार बार डेंटल प्रॉब्लम्स ना हो।
आपको मुझसे मिलना है।
आपका असिस्टेंट बनना है।
Welcome back to our show Gavaiyya Main Khavaiyya.
Welcome back to our show Gavaiyya Main Khavaiyya.
Presented by Vicco, trusted Ayurveda since 1952.
Yes,
तो चलिए अपनी फिलिंग बन चुकी है, अब बनाते हैं momos.
हम्म ओके। अच्छा, अ, मुझे ये तो पता चल गया कि अभिनय, आदिल और आप गणेश तीनों कैसे साथ में आ गए, बट अमित के बारे में, वो अमित कैसे आपसे जुड़ गया?
सो बेसिकली अमित को मैं मिला था मास्टर शेफ के टाइम पे, और आदिल और अभिनय ने जब ये नया कंपनी स्टार्ट किया तब उस उन्होंने अमित को as a consultant on board लिया ताकि वो उनको क्लाइंट्स ला के दे, because Amit ने ऑलरेडी इंडस्ट्री में काम किया था, उसको बहुत सारे क्लाइंट्स के बारे में पता था।
हम्म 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 ओके ओके ओके। बट वो भी शेफ ही है?
हाँ, वो भी शेफ है, उसने भी होटल मैनेजमेंट किया हुआ है।
ओके। हाँ हाँ।
और फिर अभी भी वो हमारे लिए रेसिपीज डेवलप करता है, बहुत सारे शोज़ में बैक किचन हैंडल करता है।
ओ ओके। हाँ।
तो आपका हर एक का रोल इसमें क्या क्या हुआ वो मुझे एक बार ठीक से बता दीजिए।
सो, मैं फूड स्टाइलिंग करता हूँ, अभिनय आदिल डायरेक्ट करते हैं, अमित बैक किचन और रेसिपी रेसिपीज हैंडल करता है।
ओके। हम्म। क्या बात है। तो ये टीम जो चारों की है ना, उसकी वजह से मैं यहाँ सिर्फ आता हूँ, मुझे ये सब रेडी मिलता है, मैं आपको गाने सुनाता हूँ, एक आध रेसिपी आपको छोटी सी करके दिखाता हूँ और मुझे पूरा फाइनल एपिसोड एडिट करके यहाँ मिल जाता है।
तो बेसिकली सर आप अगर सोचेंगे बहुत स्ट्रैटेजिकली हमने टीम बनाई है कि जितना भी पैसा है वो टीम में ही रहे। डायरेक्ट मैं कर लेता हूँ, अभी जैसे आज अभिनय कैमरा ऑपरेट कर रहा है, अमित किचन में काम कर लेता है,
हाँ बिल्कुल, हाँ
सो बेसिकली बहुत सारे लोगों के पेट में हमने लात मारी हुई है।
गणेश फूड स्टाइलिंग कर लेता है। <laughs> तो हमको चाहिए कि <laughs>
हाँ, और बहुत बहुत सारा पैसा आप कमा रहे हो, मैं देख रहा हूँ वो भी।
तो हमको चाहिए था कि पैसा कंपनी से बाहर नहीं जाना चाहिए, जो भी है सब इन हाउस कर लो और सब इधर ही खुश रहो।
नहीं, बिल्कुल अच्छी स्ट्रैटेजी बहुत अच्छी है, क्योंकि यही होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली अपना एम होता है कि सब साथ में अच्छी तरह से घुल मिल जाए, दोस्ती रहे और दोस्ती के साथ ही हम अच्छी तरह से पैसा कमाएं, और वो आप बहुत अच्छी तरह से कर रहे हो।
यस।
हाँ, ये शेपिंग वो मुझे तो बिल्कुल डिफिकल्ट लगता है ये। इसके बहुत अलग-अलग गणेश शेप होते हैं।
हाँ, बहुत ज़्यादा अलग अलग शेप्स होते हैं।
और मैं बता दूं कि गणेश ये फूड स्टाइलिस्ट है, और हालांकि इसने वैसे प्रोफेशनली आपने शेफ का जो कोर्स होता है वो नहीं किया है, फिर
नहीं नहीं, मैंने मेरा career as a production person start किया था और मास्टर शेफ के बाद में फूड की जर्नी स्टार्ट हुई मेरी।
ओ क्या बात है, मगर ये बहुत ही अच्छी तरह से आप कर रहे हो।
और सर आयरनी ये है कि जो कॉलेज से मैं और अभिनय पढ़े उसी में अमित हमारा सीनियर रह चुका है।
हाँ, ओ
तो जिस जिस ईयर हमने एडमिशन लिया उसी ईयर अमित पास आउट हुआ वहां से।
क्या बात है। सो, ऐसे अभी हम लोग ये स्टीम करने के लिए हमने रखा है ये ये शेप, ये तो अलग-अलग शेप में बन सकता है।
एक्चुअली अलग अलग शेप बना के दिखाते हैं।
अच्छा चलिए, वाह वाह क्या बात है।
तो सर बहुत मज़ा आ रहा है बातें करते करते खाना बनाने, बट सर इस मज़े में और चार चांद लग जाएंगे अगर आप मेरे लिए गाना गा देंगे सर प्लीज़।
अच्छा कौन सा, आप कौन सा गाना सुनना चाहोगे?
मेरा फेवरेट सॉन्ग है सर समझावा, अगर आप गा दे तो प्लीज़.
और क्यों फेवरेट है इसका रीज़न मैं बताता हूँ। अभी अभी इसकी शादी हुई है इसीलिए।
अच्छा क्या बात है, congratulations.
Thank you so much sir, thank you so much.
या आपके वाइफ का नाम क्या है?
Ayesha नाम है उसका।
आयशा। ओके, तो ऐसा करते हैं कि आज आयशा आदिल की तरफ से मैं आपके लिए उनका फेवरेट गाना सुनाता हूं।
Thank you.
मैं तैनू समझावा कि न तेरे बिन लगदा जी, तू की जाने प्यार मेरा, मैं करा इंतजार तेरा, तू दिल तू यो जान मेरी, मैं तैनू समझावा कि न तेरे बिन लगदा जी। आयशा आयशा आयशा।
क्या बात है सर, क्या बात है।
Thank you sir, thank you so much.
चलो ये हो गया रेडी। अब रखते हैं इनको स्टीमिंग के लिए।
हम्म। ये कितनी देर स्टीमिंग करना है इसे?
एक गया
अ, दस मिनट तक स्टीम करना है।
दस मिनट तक स्टीम करना है। आ, आदिल, आपकी मैंने अभी जैसे बात की कि अभी भी नई नई शादी हुई है और आयशा को अभी काफ़ी आप अलग अलग ब्यूटी प्रोडक्ट्स गिफ्ट करते होंगे, है ना, उसकी ज़रूरत पड़ती होगी।
जी, जरूर, हाँ पड़ता ही है सर।
तो तो आप एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट मैं आपको देता हूँ, वो है विको टर्मरिक क्रीम, जिसकी वजह जिसमें हल्दी और चंदन के गुण है और उसकी वजह से आयशा की निखरी हुई जो त्वचा है वो और भी निखर के आएगी। तो ये ये जो है वो मैं अभी आपको गिफ्ट करता हूँ।
अरे thank you so much sir, thank you so much.
क्या बात है, क्या बात है।
मैं ज़रूर दूंगा उसको लगाने बोलूँगा।
गणेश, आपकी शादी हुई है?
नहीं,
तो जल्दी कर लो, आपको ऐसा गिफ्ट चाहिए तो।
अब तो सोचना पड़ेगा।
<laughs>
तो मुझे लगता है ये momos अभी रेडी हो चुके हैं।
यस, ओह
हम्म। हाँ हाँ,
ओह,
नाइस।
नाइस,
चलो करते इसकी प्लेटिंग।
ओके।
गैस बंद करता हूँ पहले।
हाँ हाँ, जी करता है तुरंत इसे खा लूं। ये देखिए, इसे कहते हैं स्टाइलिंग। नहीं तो हम क्या ऐसे कहीं भी कुछ भी रख देते हैं, वैसा नहीं होता है। क्योंकि मैं ये सोचता हूँ कि आ, कितना भी अच्छा खाना बना हो, प्रिपरेशन अच्छा हो, तो उसका लुक भी उतना ही अच्छा होना चाहिए, तब जाके वो आ, आ, तुरंत ही देखते उसे खाने का मन करे।
बहुत
खाना पहले हम अपने आंखों से खाते हैं, फिर बात।
बिल्कुल बिल्कुल, क्या बात है, बात
इसको गार्निश करेंगे थोड़े स्प्रिंग अनियन के साथ में और रेडी है हमारे veg momos.
क्या बात है। सो, आदिल और गणेश, आज बहुत मज़ा आया, आप यहाँ पे आए, हमें रेसिपी करके दिखाई है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much sir,
thank you आपको सर, आपने हमको यहाँ पे बुलाया, यहाँ पे इनवाइट किया आपके एपिसोड में, बहुत मज़ा आया और आपने इतने अच्छे अच्छे गाने सुनाए, उसके लिए बहुत thank you.
और थैंक यू कि आपने हमारे ऊपर इतना ट्रस्ट किया और Gavaiyya Main Khavaiyya का एक पार्ट बना दिया हमें।
अरे नहीं नहीं, you are trust worthy, इसलिए मैंने आपको <laughs> इतना ट्रस्ट
Thank you so much for that.
Thank you so much sir, thank you so much,
किया है। तो आपके जो आज हालांकि आप दो ही हैं, चार पहियों में से दो ही पहिए यहाँ पे हैं, मगर आपकी जो जर्नी है वो और भी आगे बढ़ती रहे, आपका बिजनेस भी बहुत आगे बढ़ता रहे, ये मैं दुआ करूँगा। और जाते जाते आपके दोस्ती के लिए, आपके बिजनेस के लिए गाना सुनाऊंगा, और वो है ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, छोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे।
thank you. छोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे।
Gavaiyya Main Khavaiyya, Gavaiyya Main Khavaiyya, Gavaiyya Main Khavaiyya.